हमारे बीच में शुरू से वो कर्मठ और काफ़ी मेहनती लेडी हैं।
गरीब गुरबा का बहुत मदद किए हैं और आगे भी चाहते हैं कि ये जीत जाएँगे तो ये गरीब लोगों का बहुत मदद मिलेगा।
हम आग्रह करेंगे कि आप लोग इनको वोट दीजिए।
सभी बंधु को नमस्कार। पटना सिटी की तमाम जनता, जंगली प्रसाद लाइन ये मेरा घर पड़ता है। यहाँ मेरे एक एक मोहल्ले के लोग आए हुए हैं और सब हमारे सपोर्ट में है। निश्चित तौर से हवा जब चलेगी तो आप लोग भी देखिएगा कि Anju Singh की जीत सुनिश्चित होगी और एक एक युवा और महिला, हमारे बुजुर्ग सभी ने मुझे आशीर्वाद दिया है, तो उनका आशीर्वाद सर आंखों पर और मैं जीत की सुनिश्चित की ओर जा रही हूँ। हवा जो है पूरे पटना में छाई हुई है, सिर्फ Anju Singh Anju Singh का नारा लग रहा है, तो मुझे बहुत ही गौरव महसूस हो रहा है।
का काम बहुत ही निष्ठा पूर्वक और इनका इनका जो काम के प्रति निष्ठा है वो अभूतपूर्व है। इन्होंने कभी किसी भी भेदभाव को, किसी के साथ भी भेदभाव नहीं किया है। एक जुझारू और कर्मठ उम्मीदवार है। ये तो पूरा उम्मीद है और हम लोग कोशिश भी करेंगे।
करती थी, गरीब गुरबा का बहुत मदद की हैं ये। Anju Singh को जीतना ज़रूरी है क्योंकि हम पहले से इनको देख चुकी हूँ कि ये गरीब लोग को लॉकडाउन में भी राशन बांटे हैं, कपड़ा बांटे हैं, खाना सब लोग को दिए हैं।
देखिए, हमारे बहुत सारे मुद्दे हैं, जैसे कि आपने देखा कि सड़क में गड्ढे और गड्ढे में सड़क थे। पहले भी आप लोगों ने मेरा वीडियो वायरल किया है, तो उसमें मैंने देखा कि पूरे पटना और पटना सिटी को गड्ढे में तब्दील कर गई। कहीं कहीं काफ़ी गड्ढे थी, जल जमाव देखते हैं, मंगल तालाब हो गया, जो हरा हमारा स्टेडियम है उसमें भी पानी भरा रहता है, पानी का निकासी कहीं भी अभी सही रूप से नहीं हुआ। पहले भी आप लोगों ने देखा होगी कि पटना निगम की जो उसका ये कागज़ था वो कहीं गुम हो गया था, बता नहीं पा रहे थे कि कहाँ कहाँ जल जमाव है, तो उस गलियों को मैं ठीक कराऊंगी और पूरे पटना और पटना सिटी को एकदम इंदौर क्या चीज़ है, Indore से भी झकास बनाकर दिखाऊंगी। मुद्दा है जो आ, महिलाओं का समूह बनाएंगे, स्वयं संस्था का निर्माण कराएंगे, जो समाज में गरीब गुरबा लोग हैं, जो जिनको बैंक से लोन लेना पड़ता है, तो उन महिलाओं के लिए पचास पचास हजार रुपया मुहैया कराऊंगी, उसमें पाँच हजार का सब्सिडी लोन दिलवाऊंगी और दूसरी बात है कि आधी आबादी और आधा हमारा युवा पटना नगर निगम के लिए जो स्वच्छता अभियान है, जो गली मोहल्ले से कूड़ा कचरा उठाया जा रहा है, उसको टाइम पर उठाने का काम करेंगी। क्योंकि जब आप अक्सर निकलते होंगे रोड पर तो देखते हैं कि जितने भी बस बच्चों को लेकर आती है, जो छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं, वो राजनीति का काखा गाघा भी नहीं जानते, उनको भूखा बस में बैठना पड़ता है और कहीं ना कहीं जो व्यवस्था है वो चरमरा गई है पटना की, तो वो व्यवस्था को मैं ठीक करूंगी। और दूसरी है जो गरीब गुरबा भूजा वाला, रिक्शा वाला, ठेला वाला जितने हैं रोड पर लगाते हैं ठेला गाड़ी और उनको जो अतिक्रमण के नाम पे हटा दिया जाता है, तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है पटना और पटना के लिए, क्योंकि ये गरीब गुर है, कहीं ना कहीं अपने बाल बच्चों का पेट पालने के लिए वो इधर उधर ठेला का निर्माण करते हैं और लगाते हैं। तो उनके लिए भी मैं जो कटरा का निर्माण कर।
हम आग्रह करेंगे कि आप लोग इनको वोट दीजिए। मोहल्ला के लोगों से आग्रह कर रहे हैं और पटना, पूरा पटना वासियों से आग्रह कर रहे हैं कि ये Anju Singh को वोट दें।
हमारे बीच में शुरू से वो कर्मठ और काफ़ी मेहनती लेडी हैं और उनको जिताना हमारे समाज का पहला फ़र्ज़ है। जो लोग भी और भी उम्मीदवार हैं, उनके उम्मीदवारी के अनुसार सब कोई लगे हुए हैं, लेकिन ये सही और कर्मठ उम्मीदवार हैं, इनको जिताना चाहिए और हम लोग पूरे तन मन धन से लगे हुए हैं, इनको जिताएंगे। रत्नाकर श्रीवास्तव।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।